जय हिंद everyone, very warm welcome to all of you. कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का करंट इन शॉर्ट सीरीज में। आप सभी को पता है करंट अफेयर के लिए Aakar IAS यूट्यूब चैनल पर दो सीरीज ऑन गोइंग है। पहली है वीकली करंट अफेयर की क्लास, जिसमें हर मंडे को हम केवल 60 से 70 मिनट में ना केवल मध्य प्रदेश बल्कि नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर को कवर करते हैं, जिससे आपके टाइम और एनर्जी दोनों की ही बचत होती है और बचे हुए टाइम को अपने वीक या कोर सब्जेक्ट में आप लगा पाते हैं। इसके अलावा जो दूसरी सीरीज है करंट अफेयर के लिए वो है करंट इन शॉर्ट सीरीज, जिसमें हम लोग एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो महत्वपूर्ण मुद्दे होते हैं उन्हें केवल 5 से 10 मिनट के एक छोटे से शॉर्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करते हैं। आज का जो करंट इन शॉर्ट का जो मुद्दा निकल कर आ रहा है, Preeti Sudan becomes the new chairperson of UPSC, will replace Manoj Soni. प्रीति सूदन बनी यूपीएससी की नई चेयरपर्सन, मनोज सोनी की जगह लेंगी। डिटेल में हम लोग इसे कवर करने वाले हैं, साथ ही साथ यूपीएससी के बारे में जो कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं उसे भी कवर करेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट जो जुलाई 2024 में जितने भी महत्वपूर्ण अपॉइंटमेंट्स हुई हैं उनकी भी हम लोग चर्चा करने वाले हैं, फटाक से रिवीजन करने वाले हैं। बट आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं, 29 ऑफ जुलाई 2024 से Aakar IAS के प्लेटफॉर्म पर हिंदी मीडियम का एक प्रीकम मेंस बैच स्टार्ट हुआ है, जिसकी टाइमिंग रहती है दोपहर सुबह के 8 बजे। 4 जुलाई से एक मेंस का बैच स्टार्ट हुआ था, जिसमें केवल न्यूली एडेड यूनिट्स को ही कवर कराया जा रहा है। 8 जुलाई 2024 से कंप्लीट मेंस सिलेबस का एक बैच स्टार्ट हुआ था। 15 जुलाई 2024 से प्रीलिम्स का एक बैच स्टार्ट हुआ। इसके अलावा आकार इसके प्लेटफॉर्म पर ऑफलाइन मोड पर ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट्स के लिए 3 years foundation batch already ongoing है। एमपीपीएससी इंग्लिश मीडियम के लिए प्री कम मेंस बैच भी ऑनगोइंग है, इसकी टाइमिंग सुबह के 8 बजे रहती है। एडमिशन से संबंधित किसी भी तरह की जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। सबसे पहले एक सवाल की तरफ नजर फरमाते हैं, फिर इस सवाल को लास्ट में आंसर भी करेंगे। सबको मेरे साथ क्वेश्चन पढ़ते हुए चलना है। Who has been recently appointed as the new chairperson of Union Public Service Commission? हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? हिंदुस्तान टाइम्स का ये अखबार भी आप देख सकते हैं। Preeti प्रीति Sudan, former union health secretary appointed as UPSC chairperson. ठीक है, इस क्वेश्चन पर लास्ट में हम लोग वापस आएंगे। प्रीति सूदन बनी यूपीएससी की नई चेयरपर्सन, मनोज सोनी की जगह लेंगी। तारीख है 31 जुलाई 2024 को, जब राष्ट्रपति महोदया द्रौपदी मुर्मू जी ने 1983 की आईएएस ऑफिसर, उन्नीस बैच की भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारी और फॉर्मर यूनियन हेल्थ सेक्रेटरी, इसके पहले इन्होंने जो है केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव के रूप में भी अपनी सेवा दी है प्रीति सूदन को। मनोज सोनी की जगह यूपीएससी का अगला चेयरमैन अपॉइंट किया गया है। आप सभी को पता होगा कि मनोज सोनी ने कुछ दिनों पहले ही अपने पद से व्यक्तिगत कारणों का हवाला देते हुए त्यागपत्र सौंपा था। मनोज सोनी जी की अपॉइंटमेंट 2023 में हुई थी और यूपीएससी चेयरपर्सन का जो कार्यकाल होता है, जो टेन्योर होता है, वो सिक्स इयर्स का होता है, यानी 2030 में इनकी अपॉइंटमेंट हुई थी और इनका कार्यकाल 2029 तक था, लेकिन इन्होंने अपना पर्सनल रीजन बताते हुए त्यागपत्र दे दिया और मनोज सोनी की जगह अब यूपीएससी को नई चेयरमैन मिल चुकी हैं प्रीति सूदन, जो फॉर्मर यूनियन हेल्थ सेक्रेटरी भी रह चुकी हैं। यूपीएससी की अगर हम बात करें तो इसकी आरंभिक स्थापना 1 अक्टूबर 1926 को करी गई थी। इसकी प्रकृति है कॉन्स्टिट्यूशनल, आप सभी को पता है वो सारी ही संस्थाएं, वो सारा ही इंस्टीट्यूशन जिसकी स्थापना भारतीय संविधान के किसी न किसी आर्टिकल के तहत की गई है उसे कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कहते हैं। यूपीएससी की स्थापना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 14 भाग 14 के आर्टिकल 315 315 के तहत किया गया है। अतः इसका जो नेचर है वो है संवैधानिक आयोग है, संवैधानिक संस्था है। इसके अलावा वो सारी ही संस्थाएं, वो सारी ही बॉडीज जिनकी स्टैब्लिशमेंट किसी न किसी एक्ट के तहत होता है, उन्हें किसी न किसी कानून का बैकअप मिला हुआ होता है, वो वैधानिक आयोग होती है, स्टेटरी बॉडी होती है। For example SEBI, security exchange board of जो इंडिया है, उसके लिए 1992 में अधिनियम आया, इसलिए एट प्रेजेंट उन्नीस सौ बानवे के अधिनियम के कारण सेबी एक स्टेटरी बॉडी है। ऐसी संस्थाएं जिसे ना कॉन्स्टिट्यूशन का बैकअप मिला है, ना किसी कानून के तहत उनका गठन किया गया है, केवल एक कार्यकारी प्रस्ताव के तहत वो संस्था बना दी जाती है, उन्हें एग्जीक्यूटिव बॉडी कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल नीति आयोग। नीति आयोग की स्थापना ना ही किसी संविधान के अनुच्छेद के तहत की गई है और ना ही किसी कानून का बैकअप उसे मिला हुआ है, उसे केवल केंद्रीय सरकार के एक प्रस्ताव, एक ऑर्डर के तहत स्टैब्लिश किया गया है, इसलिए नीति आयोग की कार्यकारी प्रस्ताव है, यूपीएससी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। इसका मुख्य काम क्या है? Conducting the central civil service examination. मुख्य काम जो इसका है केंद्रीय सिविल सेवा परीक्षा आयोजित कराना। इसके अलावा भी बहुत सारे काम करते हैं, लेकिन मेन फंक्शन इसका यही है। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में शाहजहां रोड, और शाहजहां रोड में जो धौलपुर हाउस है, ये धौलपुर हाउस ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है कि धौलपुर हाउस किस बॉडी का हेडक्वार्टर है, यूपीएससी का हेडक्वार्टर है। जब इसकी स्थापना हुई थी तो इसके पहले चेयरमैन थे रॉस बार्कर। 1926 से लेकर 32 तक इन्होंने अपनी सेवाएं दी थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत देश आजाद हुआ तो आजादी के बाद पहले इंडियन चेयरमैन, पहले भारतीय जो अध्यक्ष हैं यूपीएससी के, वो एच के कृपलानी जी को बनाया गया था, जिन्होंने 1947 से 49 तक अपनी सर्विसेज दी। अगर हम बात करें यूपीएससी की पहली महिला चेयरमैन की तो रॉस मिलियन मैथ्यू या आर एम मैथ्यू इसकी जो है पहली महिला चेयरमैन है। उन्नीस से छियानवे तक इनका कार्यकाल रहा। नियुक्ति कौन करता है यूपीएससी के चेयरमैन या मेंबर की? तो राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करते हैं। और इनका जो कार्यकाल होता है या तो छह साल का होता है या उनकी एज 65 इयर्स की हो जाए तो छह साल या पैंसठ साल जो भी पहले हो उनका ये जो है कार्यकाल होता है। समझ में आ गई बात। जुलाई 2024 में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हुई हैं याद करिए। वीकली करंट अफेयर क्लास में मैंने आप सभी को डिक सूफ जी के बारे में बताया था। डिक सूफ मार्क रूटे की जगह नीदरलैंड के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। वहीं नीदरलैंड के जो भूतपूर्व प्रधानमंत्री थे Mark Rutte, sorry Mark Rutte ji को नाटो का सेक्रेटरी जनरल अपॉइंट किया गया है। मसूद पेजेश्कियान मई 2024 में, अगर मैं तारीख गलत नहीं हूं तो शायद 19 मई 2024 को ईरान के जो भूतपूर्व राष्ट्रपति थे, नाम तो उनका इब्राहिम रईसी, उनकी हेलीकॉप्टर क्रैश में दुर्घटना हो गई थी। उनके बाद चुनाव होता है ईरान के राष्ट्रपति का और नए जो प्रेसिडेंट ऑफ ईरान अपॉइंट हुए हैं वो है मसूद पेजेश्कियान साहब, ईरान के राष्ट्रपति हैं। सर कीर स्टार्मर ये ऋषि सुनक की जगह यूनाइटेड किंगडम के अट्ठावनवें यानी फिफ्टी एथ प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं। और ये भी ध्यान रखिएगा ये लेबर पार्टी के नेता हैं, इनकी पार्टी का नाम भी आप सभी को ध्यान रखना है। धीरेन्द्र के, के Ojha PIB press information bureau, सरकार का जो गवर्नमेंट न्यूज एजेंसी है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, उसके डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं। गौतम गंभीर को राहुल द्रविड़ की जगह इंडियन मेंस क्रिकेट टीम का हेड कोच बनाया गया है। गगन नारंग जी के बारे में अच्छे से ध्यान रखिएगा, जैसे हमारे क्लास का जो मुखिया होता था स्कूल टाइम में उसे मॉनिटर कहते थे, वैसे ही जो इंडियन कॉन्टिजेंट गया है पेरिस ओलंपिक 2024 में, जो भारतीय दल है, लगभग 117 खिलाड़ी हैं उस दल में, तो उन खिलाड़ियों का एक मॉनिटर जिसे सेफ डी मिशन कहते हैं, गगन नारंग जी को बनाया गया है, जो कि एक शूटर है, ये भी ध्यान रखना है। पीवी सिंधु और शरत कमल जो है पेरिस ओलंपिक 2024 में ओपनिंग सेरेमनी के उद्घाटन समारोह के भारतीय ध्वजवाहक रहे हैं, इंडियन फ्लैग बियरर रहे हैं। इसके अलावा भूतपूर्व जो विदेश सचिव थे भारत के, जो थर्टी फोर्थ फॉरेन सेक्रेटरी थे विनय मोहन क्वात्रा साहब, विनय मोहन क्वात्रा साहब को इंडियाज न्यू एम्बेसडर बनाया गया है to United States of America. Bharat के यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में नए राजदूत बनाए गए हैं जो है विनय मोहन क्वात्रा। प्रीति सूदन, इनकी हाल ही में हम लोगों ने चर्चा की, UPSC की नई चेयरमैन बनाई गई हैं। तो ये रहा हमारा आज का करंट इन शॉर्ट का एक छोटा सा मुद्दा। जाते जाते एक बार फिर से इसे आंसर कर दीजिए। हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? प्रीति सूदन जी को उन्नीस सौ तिरासी बैच की आईएएस ऑफिसर हैं, भूतपूर्व जो है केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव रह चुकी हैं। किसकी जगह अपॉइंट किया गया? आंसर हो जाएगा मनोज सोनी की जगह। ठीक होगी इतनी बातें। क्लास की जो PDF लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दी जाएगी। मिलते हैं करंट इन शॉर्ट और वीकली करंट अफेयर के अगले वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।